हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा एंड बहुत सारे लोगों को इसी चीज़ का इंतज़ार था। मेरे पास सौ दो सौ नहीं हज़ारों कॉल आई है अपस्टॉक की एपीआई को लेकर। एंड अपस्टॉक की एपीआई की जितनी तारीफ करी जाए उतनी कम है, बट इन्होंने पता नहीं एपीआई बीच में डिसकंटिन्यू क्यों कर दी थी। पेड एपीआई थी, उसके बाद भी लोगों को नहीं दे रहे थे, जिन्होंने ले रखी थी वही ले पा रहे थे। तो अब इन्होंने क्या करा, फ्री एपीआई निकाल दी है एंड फ्री एपीआई निकाल दी। और उस एपीआई अगर आपके पास अपस्टॉक का अकाउंट है तो विद इन वन मिनट आप एपीआई ले सकते हो। तो पहले जैसा कुछ है नहीं। एंड मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि मेरे को सबसे बेस्ट इंडियन मार्केट में अपस्टॉक की एपीआई लगती थी। मैंने कई वीडियो में बोला है, जब भी मेरे पास हजारों कॉल आई है अपस्टॉक की एपीआई के लिए, और मेरे पास ऐसे ऐसे लोग थे जो मुझे दस दस हजार रुपये पे करने के लिए तैयार थे कि आप अपस्टॉक की एपीआई दिला दो किसी तरीके से, तो कोई तिगड़मबाजी वगैरह करके। तो मेरे पास कोई वे नहीं था, कोई सोर्स नहीं था एपीआई दिलवाने के लिए। एंड uh, पर फाइनली अपस्टॉक ने अपनी एपीआई लॉन्च कर दी। मैं थोड़ा सा लेट इस वीडियो इस टॉपिक पे वीडियो बना रहा हूँ, पर मैंने ये चीजें ऐड कर दी थी, वीडियो बनाने का टाइम नहीं मिल रहा था। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि अपस्टॉक की एपीआई विद इन मिनट कैसे ले और ऑटोमेशन ट्रेडिंग कैसे करें विद TRADINGVIEW. एंड काफी सारी वीडियो आएगी इस टॉपिक पे, पर ये पहली वीडियो जिसके अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि अपस्टॉक की एपीआई कैसे लें। तो हमने इसका नाम रखा है Upstox V two, version two रखा है, क्योंकि अपस्टॉक वन जो हमारा चल रहा था अपस्टॉक, उसकी एपीआई पैड थी और उसकी एपीआई डॉक जो थी वो अलग थी। तो सबसे पहले चलते हैं नेक्स्ट लेवल, सबसे पहले चलते हैं अपस्टॉक के अकाउंट में। मेरा अकाउंट लॉगिन है और मेरा अकाउंट नहीं है, मेरे फ्रेंड अजय का अकाउंट है। तो अब देखोगे आप कि आपको यहाँ आना है और माई अकाउंट पे क्लिक करना है। मैं आपके सामने कर देता हूँ माई अकाउंट पे क्लिक। जैसे माई अकाउंट पे क्लिक करूंगा एक टैब न्यू ओपन होगी, ये ओपन हो गई। एंड आपको क्या करना है, ऐप पे जाना है। ऐप पे जाने के बाद आपको सीधे क्या करना है, न्यू ऐप क्रिएट करना है। जैसे आप न्यू ऐप क्रिएट करोगे तो आपसे कुछ चीजें मांगेगा, मैं दिखा देता हूँ। न्यू ऐप पे क्रिएट करोगे आपसे ये चीजें मांगेगा। आप अपना कोई भी नाम दे दो, मैं यूजर वन दे देता हूँ एज एग्जाम्पल के लिए। इधर आपको रिडायरेक्ट यूआरएल डालना है। रिडायरेक्ट यूआरएल कहाँ से मिलेगा वो दिखा देता हूँ। NEXTLEVLEBOT पे आना, होम पेज पे, एंड सबसे नीचे जाना। सबसे नीचे जाने के बाद यहाँ मिलेगा रिसोर्स, इसे राइट क्लिक करके ओपन कर लो आप न्यू टैब पे, और यहाँ पर एक सेक्शन होगा रिडायरेक्ट यूआरएल। यहाँ पर आपको एक अपस्टॉक दिखेगा, एक अपस्टॉक we to दिखेगा। आपको we to copy करना है, ध्यान रखना, we to copy करा एंड यहाँ गए और यहाँ पर जाने के बाद हमने कंट्रोल we करके पेस्ट कर दिया। पोस्ट पे यूआरएल ऑप्शनल है, डिस्क्रिप्शन ऑप्शनल है एंड एक्सेप्ट पे क्लिक करके कंटिन्यू कर देना। जैसे ही आप कंटिन्यू करोगे आपकी एपीआई क्रिएट हो जाएगी। मैं इसे क्रिएट नहीं कर रहा क्योंकि मेरे पास पहले से दो एपीआई क्रिएट हो गई है। तो मैं चलता हूँ। तो इस तरीके से आपकी एपीआई क्रिएट हो जाएगी, ये देख सकते हो। और यहाँ पर आपको एपीआई की और सीक्रेट की मैं शो करा देता हूँ, सीक्रेट की ये इस तरीके से एपीआई सीक्रेट शो होगा। अब आपको क्या करना है, NEXTLEVLEBOT पे जाना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर रजिस्टर्ड कर लेना है। आई होप आप रजिस्टर्ड हो गए, नहीं हो तो अभी कर लेना। एंड रजिस्टर्ड करने के बाद आप लॉगिन करोगे, डैशबोर्ड का आइकन शो होगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आप इस पेज पे आ जाओगे। यहाँ आने के बाद आपको लेफ्ट साइड में एपीआई क्रेडेंशियल मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको, जैसे मैं बाय डिफॉल्ट आप ऑल एपीआई पे होगे, यहाँ बहुत सारी एपीआई मेरी ऐड हो रखी है, बट आपको क्या करना है, आपको ऐड एपीआई पे क्लिक करना है। ऐड एपीआई पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर भी आपको अपस्टॉक वी टू ढूंढना है। इस बात को आपको ध्यान रखना है, ये रहा अपस्टॉक, अपस्टॉक वी टू, क्योंकि ये हमने न्यू एपीआई ऐड करी है according to new doc. And यहाँ पर आप एज ए यूजर नेम कुछ भी डालोगे, यूजर नेम डाल दिया वन, एपीआई की डालोगे, कहाँ से लेके आओगे, यहाँ से लेके आओगे एपीआई की। एंड एपीआई सीक्रेट डालोगे, कहाँ से डालोगे, यहीं से लेके आओगे एपीआई सीक्रेट। और ये सारी चीजें आपको यहाँ पर डाल देनी। इसको डालने के बाद आपको सेव कर देना है। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, हो सकता है कि आपके पास आपके फ्रेंड के अकाउंट हो, आपके फैमिली मेंबर के अकाउंट हो, तो जितनी भी आपके अकाउंट है, जितनी भी एपीआई बनाओगे सारी एपीआई इसी तरीके से ऐड कर दी है। उसके बाद आप जो ऑर्डर लगाओगे वो सेम ऑर्डर उनका भी लग जाएगा। और इस चीज का हम एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लेते। जो अकाउंट आप यूज कर रहे हो NEXTLEVLEBOT का, उसी के अंदर आप मल्टी एपीआई यूज कर सकते हो, मल्टी ब्रोकर, ब्रोकर यूज कर सकते हो। आई होप आपको समझ आ गया होगा। ये उनके लिए जो प्रोफेशनली ट्रेड करते हैं, मल्टी अकाउंट में ट्रेड करते हैं, उनके लिए फीचर है। पर अभी हम बात करते हैं इंडिविजुअल, इंडिविजुअल की, जो कि सिंगल अकाउंट में करना चाहते हैं। जैसे ही वो सेव करेंगे एपीआई तो उनके पास सेव हो जाएगी, सक्सेसफुली आ जाएगा। एंड वो फिर आप बैक के बटन पे क्लिक करना होगा आपको। जैसे आप बैक के बटन पे क्लिक करोगे आपके सामने इधर एपीआई शो होने लग जाएगी। मेरे पास कई सारी इसलिए शो हो रही है क्योंकि मैंने कई सारी एपीआई ऐड कर रखी है। तो मैं इधर लेफ्ट में जाता हूँ और अपस्टॉक वी टू कर देता हूँ, तो मेरे पास दो एपीआई ही शो होगी अब, क्योंकि यहाँ पर मैंने दो ही ऐड कर रखी। आपके सामने बाय डिफॉल्ट बटन इस तरीके का आएगा। आपको सबसे पहले तो ऑन करना है। अच्छा एक चीज और बता दूं, ऑन करने के बाद यहाँ पर डेली कनेक्शन बनाना कंपलसरी है। और हमने कई ब्रोकर में ऑटो लॉगिन लगा रखा है, पर अभी इस ब्रोकर में ऑटो लॉगिन इसलिए नहीं लगा रखा कि कई बार हम जब कनेक्शन बनाते हैं तो ये ओटीपी मांगते हैं और ओटीपी आपके फोन पे जाता है, तो ऑटो लॉगिन फोन वाले कनेक्शन पे नहीं हो पाएगा। तो इन फ्यूचर जैसे हमें कोई इसका अल्टरनेटिव वे मिलता है ऑटो लॉगिन का, तो आपको डेली कनेक्शन बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जैसे और ब्रोकर में नहीं पड़ती, हमने ऑटो लॉगिन का feature दे रखा है, जो चाहते हैं उस चीज को इनेबल कर रखा है। तो अभी के लिए आपको डेली कनेक्शन बनाना पड़ेगा। कनेक्शन कैसे बनाना पड़ेगा वो मैं बता देता हूँ। वन टाइम आप एपीआई को ऑन कर दोगे और कनेक्ट बटन पे डेली आपको नौ बजे आठ बजे आके कनेक्ट कर दो, उसके बाद पूरे दिन आपके ऑर्डर जाते रहेंगे। तो आपको क्या करना है, कनेक्ट बटन पे क्लिक करना है। जैसे कनेक्ट बटन पे क्लिक करोगे आपका ये इस तरीके से वो आ जाएगा अपस्टॉक का पेज। और मैं एक बार जाके देख लेता हूँ मेरा अपस्टॉक का जो अकाउंट है इसका पिन क्या है। ये पिन मांग रहे हैं मुझसे, तो मैं इधर पिन डालने की कोशिश करता हूँ। मेरे को दो मिनट दीजिए। हाँ, पिन मिल गया मुझे।
तो मैं डालता हूँ एंड फोर फाइव। चलो मैंने पिन डाला, कंटिन्यू करा। तो जैसे मैं पिन डाल के कंटिन्यू करूंगा तो अभी देखते क्या इस तरीके का एक पेज आएगा और इसके अंदर लिखा हुआ आ रहा है सक्सेसफुल कनेक्टेड टू एपीआई। मेरी एपीआई सक्सेसफुली कनेक्ट हो गई। किससे हो गई? अपस्टॉक से। अब मैं इस पेज को डिलीट मार दूंगा या बंद कर, आ, क्लोज कर दूंगा, जैसा आपका दिल करे वैसा कर देना। तो इट्स मीन मेरा एपीआई कनेक्शन बन गया। और देखने के लिए, कंफर्म करने के लिए कि बना है नहीं बना, आ, मतलब वो तो हमें आ गया। यहाँ पर हमारा टाइम भी अपडेट हो जाएगा। ये देखो टाइम क्या हो गया, दस बज के अट्ठाईस मिनट अट्ठाईस सेकंड, रात के दस बज के दस मिनट हो रहे हैं, अट्ठाईस मिनट हो रहे हैं। तो ये टाइम भी अपडेट हो गया भाई, इस टाइम पे कनेक्शन बना। अभी ये कनेक्शन मेरा जब आप मॉर्निंग में बनाओगे पूरे वन ट्रेडिंग सेशन चलेगा। मेरे ऑटोमेटिक TRADINGVIEW से जो भी सिग्नल आएंगे ऑटोमेटिक ट्रेड लगती रहेगी। तो इतना तो आपको समझ लिया। अब जब कनेक्शन बन जाए तो अभी मैं TRADINGVIEW से ऑर्डर कैसे डालते हैं वो नहीं बता रहा, वो आगे चल के वीडियो आएंगी और बहुत वीडियो मैंने पहले भी डाल रखी है, उनको देखोगे तो एज अ रेफरेंस के तौर पर आप कम कर पाओगे। बट अभी के लिए मैं आपको ये बता दे रहा हूँ कि एक शॉर्ट वे कि कंफर्म कैसे करें ऑर्डर जाएगा नहीं जाएगा। तो इसके लिए आप क्या करोगे, होम पेज पे आओगे। मैं होम पेज पे चलता हूँ, मेरा होम पेज, और यहाँ पर आपको दिखेगा सेंटेक्स। यहाँ आपको दिख रहा है सेंटेक्स, तो आपको सेंटेक्स पे क्लिक करना है। सेंटेक्स पे क्लिक करने के बाद आपको अपस्टॉक वी टू पे जाना है। मैं अपस्टॉक वी टू पे गया, ये आप देख सकते हो अपस्टॉक वी टू, एंड आपको रेगुलर पे जाना है। और यहाँ एज एग्जाम्पल के लिए एस बी आई दे रखा है तो एस बी आई डाल देंगे, एन एस सी डाल देंगे, क्वांटिटी वन डाल देंगे, क्वांटिटी हम इलेवन डाल देते हैं, एक सौ एक डाल देते हैं, क्योंकि मैंने है ना पीछे में टेस्टिंग के दो ऑर्डर लगाए हैं, दिखा देता हूं मैं आपको। तो यहाँ एक एक क्वांटिटी से ये ऑर्डर लगाए, अगर क्वांटिटी देखोगे वन वन है, इसलिए मैंने इसके लिए एक सौ एक डाल दिया, ठीक है जी, एक सौ ग्यारह डाल दिया, सॉरी मैंने। बाय कर देते हैं, मार्केट कर देते हैं, इंट्राडे कर देते हैं, जनरेट कोड, ये कोड जनरेट हो गया। अब अगर हम इसे कॉपी करेंगे और TRADINGVIEW में अपने इंडिकेटर में पेस्ट कर देंगे तो ऑटोमेशन ट्रेडिंग होने लग जाएगी, चार्टिंग से भी होने लग जाएगी। बट अभी हमें है ना मैनुअल कर दिए, मैनुअल मतलब ऑर्डर खुद हिट करके कंफर्म करना कि भाई ऑर्डर जा भी रहे नहीं जा रहे। तो हम सेव सेंटेक्स करेंगे। जैसे मैं सेव सेंटेक्स करूंगा ये सेव हो जाएगा। आपको NEXTLEVLEBOT पे आना, यहाँ पर आपको मिलेगा एक पेज, कौन सा पेज, feature एंड लॉग के पेज में एक पेज मिलेगा जिसका नाम है ऑर्डर टेबल। आपको ऑर्डर टेबल पे क्लिक करना है। यहाँ पर मेरे पास बहुत सारे सेंटेक्स मैंने पहले से बना के सेव कर रखे हैं। तो जो लास्ट सेंटेक्स बनाया वो ऑटोमेटिक आपको फर्स्ट पे दिखेगा, यहाँ दिख रहा है। सेंटेक्स में क्या बनाया वो भी दिख रहा है कि भाई ये एक सौ एक का ये बनाया था, एक सौ ग्यारह का ये दिख रहा है। तो आपको इसे ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद यहाँ पर हिट बटन का ऑप्शन आ जाएगा। जैसे हिट बटन पे क्लिक करेंगे यहाँ आएगा ऑर्डर सक्सेसफुली, और अगर हम यहाँ जाके देखेंगे तो ये देखो एक सौ ग्यारह क्वांटिटी से मेरा ऑर्डर लग गया। रिजेक्ट किस लिए हो गया, क्योंकि मार्केट बंद है। तो इससे कंफर्म कंफर्म पता चल गया भाई TRADINGVIEW की एपीआई कनेक्ट कनेक्ट है, परफेक्ट है। और आपको कोई भी इशू आता है तो हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो या हमें WhatsApp पे, जो हमारा ऑफिशियल WhatsApp है, वहां पर आप सपोर्ट टीम से बात कर सकते हो। बाकी इसकी और भी सारी वीडियो मैं बना दूंगा एक एक करके। आज ये एपीआई कनेक्शन की वीडियो थी एंड काफी लोग इस चीज का इंतजार कर रहे थे कि यार अपस्टॉक की एपीआई मिले, अपस्टॉक की एपीआई मिले, तो अब आपको अपस्टॉक की एपीआई मिल गई। आई होप आप बहुत अच्छे से काम कर पाओगे अपस्टॉक की एपीआई के साथ। एंड मेरा पिछले चार साल का एक्सपीरियंस है इंडियन मार्केट में, मेरे को सबसे बेस्ट अपस्टॉक की एपीआई लगती थी जो बहुत ज़्यादा फास्ट और बहुत ज़्यादा ऑप्टिमाइज थी, ठीक है जी। एंड चार्ज भी लेते थे। इसके बाद मेरे को जो बेस्ट लगती है वो जरोधा लगती है। नंबर वन मेरा अपस्टॉक था, पर पता नहीं इन्होंने डिसकंटिन्यू क्यों कर रखी थी एपीआई, पर कोई बात नहीं। हमने एक लास्ट वीडियो डाली थी लास्ट ईयर और जिसके अंदर हमने एक रिक्वेस्ट करी थी कि इन्हें एपीआई ऑन करनी चाहिए और इन्होंने वो कर दिया, फ्री एपीआई भी दे दी और बहुत अच्छी बात है। तो thank you for watching this video and bye. I hope आप आप मजे से ट्रेडिंग करोगे।